गाइस, हर एक बाइकर Manali लेह लद्दाख वाले हाईवे पर अपनी बाइक चलाना चाहता है, वहाँ पे जाके घूमना चाहता है। एंड गाइज, मैं ऐसा समझता हूँ कि शायद से हमारे भारत देश का हर एक लड़का, हर एक नौजवान ऐसा सोचता है कि मैं अपने लाइफ में कभी ना कभी तो लद्दाख या फिर मनाली में जाऊँगा ही जाऊँगा। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जितना ही ज़्यादा उत्साह से भरे हुए लोग रहते हैं मनाली जाने के लिए, उससे ज़्यादा उत्साही वहाँ की एक चीज़ होती है आपसे मिलने के लिए। लेकिन वो चीज़ कोई इंसान नहीं है। क्या है आपको आगे पता चलेगा। गाइज़, ये एक ऐसा टॉपिक है ना कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाने से पहले मैं खुद बहुत ज़्यादा घबराया हुआ हूँ, क्योंकि ये कहानी बहुत ही ज़्यादा डरावनी है। एंड गाइज, ये जो बात है ये कोई मैं फिक्शनल बना के नहीं कह रहा हूँ। आपको बहुत सारे इंटरनेट Articles, Blogs, यूट्यूब पे वीडियोस मिलेंगे, मतलब टूरिस्ट के बीच में ये कहानी बहुत ही ज़्यादा फैली हुई है। एंड गाइज, इस कहानी का जो सबसे ज़्यादा पेचीदा पॉइंट है मालूम है वो क्या है कि वहाँ पे जो पैरानॉर्मल एंटिटी है, वहाँ पे जो आत्मा है, उससे लोग सिर्फ डरते ही नहीं हैं, बल्कि उस जगह पे, आई I mean mean, उस इलाके पर उसकी एक मंदिर भी है। अब ये सब कुछ क्यों है, वहाँ पे उसकी पूजा क्यों करी जाती, लोग ये सारी चीज़ें क्यों करते हैं, क्या है वो आत्मा एंड क्या हुआ था ये हादसा, वो पता चलेगा आपको आज इस वीडियो में। अब ये वीडियो शुरू करने से पहले ऐसे ही और horror, mysterious and historical videos देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को। अब ये कहानी शुरू होती है। गाइस, आज की ये कहानी होने वाली है मनाली और लद्दाख के बीच के एक इलाके के बारे में जिसका नाम है gata loops. ये जो नाम है ना, ये सुनने में भी यूनिक है एंड ये जगह भी बहुत ज़्यादा यूनिक है। वो कैसे है आपको आगे पता चलेगा। ये कहानी है पराग और उसके कुछ दोस्तों की, जो हाल ही में मनाली और लद्दाख जाने का प्लान आउट कर रहे थे। एंड रिसेंटली सब लोग एकदम फुल सेट हो चुके थे जाने के लिए, माँ बाप मान गए थे, एवरीथिंग वाज सेट। अभी उसमें से कुछ कुछ लोगों को ना थोड़ा सा ऐसा कंफ्यूजन हो रहा था कि जाएंगे कैसे वहाँ पे, क्या हम लोग फ़्लाइट से जाए लद्दाख में या फिर हम लोग यहीं से बाइकिंग करते हुए जाए और वहाँ पे जाके भी बाइकिंग करेंगे एंड ऑल। तो उसी वक्त पराग का एक दोस्त है मुकुल, तो मुकुल ने क्या कहा कि गाइस हम सब लोग बाइकर्स हैं, लेकिन थोड़ा सेंस बनाओ, यहाँ से जाने के बाद हम लोग बहुत ही ज़्यादा थक जाएंगे, सो इट्स बेटर कि हम लोग लद्दाख सीधा जाते हैं फ़्लाइट से एंड उतरने के बाद वहाँ से हम लोग बाइक्स को रेंट कर लेंगे। एंड फिर सब ने अपनी अपनी हाँ कर दी इस चीज़ पर एंड सबने बोल दिया कि चलो ठीक है, अब this is the plan. And इसके बाद सब लोग रवाना हो गए लद्दाख के लिए। गाइस, आप एक चीज़ सोच भी नहीं सकते कि लद्दाख जितना दिखने में खूबसूरत लगता है, उससे भी कई गुना ज़्यादा ये जगह हॉन्टेड है। ऐसा कहा जाता है ना कि चांद में जितनी रोशनी है, चांद जितना ज़्यादा खूबसूरत दिखता है, उसमें दाग भी उतने ही ज़्यादा है। ऐसी ही जगहें होती है जिसमें ऐसी ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल सीनरीज होती है, लेकिन वो जगह इतनी ही ज़्यादा हॉन्टेड होती है। लद्दाख में भी ऐसे बहुत ज़्यादा दाग है।
जो आपको आगे जाके पता चलेगा। तो गाइस फाइनली पराग और उसके दोस्त लोग अभी लद्दाख में पहुंच चुके थे एंड पहुंचने के बाद उन्होंने अपनी अपनी बाइक्स को रेंट पे ले लिया एंड फाइनली उन्होंने अपनी जर्नी की शुरुआत कर ली थी। एंड जब वो लोग लद्दाख से मनाली जा रहे थे तो उस दौरान ना उनको एक खबर मिली कि जिस रास्ते से उनको जाना था उस रास्ते में लैंडस्लाइडिंग का बहुत ही ज़्यादा खतरा है। तो वो थोड़े से अपसेट थे, लेकिन वो लोग ना एक्साइटमेंट उनमें इतना ज़्यादा था कि उन्होंने अवॉइड किया, इस चीज़ को इग्नोर किया एंड वो लोग वहीं से निकल गए। एंड गाइज लेह से मनाली के बीच में जो सफ़र है ना वो तकरीबन कुछ नौ से दस घंटे के बीच में आता है। लेकिन इस ही जर्नी के बीच में पैंग से लेके जिंगजिंग बार तक 130 किलोमीटर का जो रूट है, बताया जाता है कि वो रास्ता बहुत ही ज़्यादा ख़राब होता है। लाइक आप यहाँ पे बिल्कुल भी स्पीड नहीं कर सकते हो, वहाँ पे एकदम स्ट्रिक्ट वार्निंग्स है कि आप यहाँ पे अगर स्पीड करोगे तो एक्सीडेंट्स होने के बहुत ज़्यादा यहाँ पे चांसेस होते हैं। लेकिन उसी समय में पराग और उसके दोस्त लोग ने बोला कि अरे नहीं, हम लोग इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड बाइकर्स है, हमको क्या ही दिक्कत होगी, है ना, हम लोग तो यहाँ पे आराम से चला लेंगे, हम लोग अपने मन मर्जी की स्पीड के हिसाब से यहाँ पे चलेंगे। लेकिन गाइस ये जो रूट है ना, इसी रूट के बीच में gata loops भी आता है। चाहे आप स्पीड चलाओ या स्लो चलाओ, आपको यहाँ पर रुक रुक कर ही चलना पड़ेगा, अपनी नज़रें खोल कर ही चलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो हादसे होते हैं वो इंसान नहीं करते, कोई और करता है। अब गाइस फाइनली पराग और उसके दोस्त gata loops में आ गए थे। लेकिन गाइस gata loops में आते ही ना लाइक थोड़ी सी लाइक हल्की फुल्की सी बारिश हो रही थी एंड बहुत ही ज़्यादा अभी ठंड का माहौल हो गया था, जिसके वजह से जो पराग के बाकी दोस्त लोग थे वो लोग तो एकदम ठीक थे, साथ साथ में चल रहे थे, एकदम बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है, बहुत ही ज़्यादा पैशनेट है अपने इस काम को लेकर। लेकिन वहीं पर पराग वाज लाइक कि उसको अभी धीरे धीरे करके उसको ठंड लग रही है, वो थोड़ा थोड़ा करके थक रहा है एंड उसको ऐसा लग रहा था कि अभी ये रास्ता इतना ज़्यादा ख़राब है कि मैं रुक भी नहीं सकता हूँ यहाँ पे। उसने कहा कि बस कोई तो बस एक सेफ मोड आ जाए, सेफ मोड आ जाने के बाद मैं थोड़ा सा बस आराम कर लूँ। फिर उसे ना रहा नहीं जा रहा था, उसने अपने सारे दोस्तों को बताया इस बारे में एंड उसने बोला कि यार बस मुझे आराम करने का थोड़ा मौका मिल जाए। फिर उसके दोस्तों ने बोला एक काम कर, अगर तुझे चाहिए तो तू थोड़ी देर के लिए रुक जा, हम लोग आगे निकल जाते हैं, बाद में तो हम लोग को ज्वाइन कर लेना आगे जाके, हम थोड़ा आगे जाके स्लो हो जाएंगे। फिर ये सुनने के बाद पराग को थोड़ा सा बुरा लगा कि अरे उसके दोस्त लोग रुक नहीं रहे हैं, लेकिन फिर उसको भी समझ में आया कि वो लोग भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, पैशनेट है वगैरह वगैरह, तो मैं रुक जाता हूँ, that would be much better. फिर अब पराग ना थोड़े देर के लिए उसी gata loops में आके रुक गया, वो थोड़ा सा बैठ गया एक जगह पे थोड़ा सा आराम करने के लिए। एंड गाइस अभी ना शाम का वक्त हो रहा था थोड़ा सा, एंड अभी ना उसने देखा कि थोड़े ही देर बाद एकदम दूर से कोई तो एक आदमी चलता हुआ आ रहा है। शॉकिंग बात लग रही थी उसको ये चीज़, क्योंकि उस पूरे इलाके में कोई भी आदमी था ही नहीं जो कि अपने पैरों से चलते हुए आए। ये एक ऐसा इलाका था जहाँ पे लोग गाड़ी और ट्रक्स और बाइक से ही घूमते हैं, बाइक से भी बहुत रेयरली gata loops में, एंड बाइक्स तो मतलब बिल्कुल थी ही नहीं, जैसे कि उसको कोई एक इंसान दिख जाए बस, नहीं, सिर्फ गाड़ियाँ और ट्रक्स चल रही थी वहाँ पे। लेकिन ये एक अकेला आदमी वहाँ पे चल रहा था। शॉकिंग। इसने सिर्फ एक ही शॉल पहना था इतनी ज़्यादा ठंड में। शॉकिंग।
अब उसको बार बार ऐसा लग रहा था कि ये है कौन यार, ये इंसान दिख ही नहीं रहा है बिल्कुल भी अच्छे से, क्योंकि उसने उस शॉल से अपना मुंह भी उसने पूरा अच्छे से कवर करके रखा हुआ था कि मतलब कुछ दिखे ही ना इंसान को। अब वो धीरे धीरे करके वो आदमी ना पराग के ओर आ रहा था, उसके तरफ ही बढ़ रहा था। तो उसने बोला ये जैसे आएगा मैं उसको डेफिनेटली पूछूंगा कि तूने ये शॉल क्यों पहना है, लाइक वो भी इतनी ज़्यादा ठंड में। अब वो इंसान पराग के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था एंड अब वो इतना करीब आ गया था कि अभी पराग उसको फाइनली पूछ सकता था कि भाई इतनी ठंड में सिर्फ एक ही शॉल क्यों पहना है आपने। एंड उसने कुछ जवाब नहीं दिया। तो फिर पराग ने उस इंसान को ऊपर से लेकर नीचे तक अच्छे से देखा एंड उसने देखा कि उस इंसान के बदन में बहुत ज़्यादा चोटें लगी हुई है, एक्चुअल में बहुत ज़्यादा चोटें लगी हुई थी। पराग को देख के थोड़ा सा बुरा लग रहा था। उसने बोला कि पहले तो आप ज़्यादा कपड़े पहनो और दूसरा कि लाइक आपको ऐसा ठंड में नहीं घूमना चाहिए एंड इतनी ज़्यादा अगर आपको चोटें लगी है तो इसका इलाज कराओ, ऐसा आपको नहीं घूमना चाहिए इतनी ठंड में वो भी। फिर भी उस इंसान ने ना कोई भी जवाब नहीं दिया उसको। बहुत ही ज़्यादा अब उसको अलग सा लग रहा था कि भाई मैं इतना सब कुछ बोल दिया हूँ, इसने कुछ जवाब नहीं दिया है मुझे। फिर ऑल ऑफ अ सडन उस इंसान ने अपना जो एक हाथ है उसको आगे किया। फिर पराग को लगा कि शायद से ये इंसान गरीब है, शायद से पैसे मांग रहा है मुझसे। फिर उसने थोड़े से पैसे निकाले उसके हाथ में रख दिए। फिर उस इंसान ने अचानक से अपनी आंखें खोली। फिर पराग ने देखा कि इसकी तो आंखें ही नहीं है। वो उसके आंखों में देख सकता था कि उसके आंखों में कुछ भी नहीं है सिवाय अंधेरे के, सिर्फ और सिर्फ अंधेरे का साया छाया हुआ है उसके अंदर। एंड गाइस जैसे ही पराग ने वो देखा उसी वक्त उस इंसान का जो शॉल था जो उसके पूरे बदन पे घिरा हुआ था वो भी पूरा नीचे गिर गया। एंड उसने देखा कि इस इंसान का कोई बदन ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कंकाल है, स्केलेटन। पराग ने अभी जल्दी से अपनी बाइक को लिया एंड वो वहां से भाग निकला, तेजी से भाग निकला। लाइक उसको अपने नज़रों पर यकीन नहीं हो रहा था कि यकीनन उसने एक इंसान को देखा है या एक शैतान को देखा है। उसे कुछ भी बिलीव ही नहीं हो रहा था। अब वो थोड़ा और आगे गया, थोड़ा और आगे गया, जस्ट थोड़ा वो अपने आपे में आया ही था कि अब उसने उसके नज़रों के सामने देखा कि एक ट्रक सामने खड़ा है एंड उसका ड्राइवर है वहाँ पे बाजू में खड़ा एंड उसके पास वही जो इंसान था वो चल के जा रहा है जिसने शॉल पहना हुआ था। उसने देखा कि वो जो ट्रक ड्राइवर है ना वो उसको पानी दे रहा है। अभी भी उसको यकीन नहीं हो रहा था। लाइक वो एकदम तेज़ी से उसने वहाँ से अपनी जो बाइक थी उसे निकाला। उसको अभी भी यकीन नहीं होता। एंड गाइस यही चीज़, सेम चीज़ उसने दो तीन बार देखा कि दो तीन बार एक दो गाड़ियाँ वाले हैं, वो लोग आमने सामने खड़े हैं इसी शैतान के या फिर इंसान के, एंड उसे पानी दे रहे हैं। उसे उसे कुछ भी यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये किस जगह पे आ गया है। वो वो बार बार पीछे अपनी नज़रें घुमा घुमा के देख रहा था कि शायद से कोई आ रहा है मेरे करीब, शायद से कोई आ रहा है। एंड अभी वो फाइनली देख सकता था कि वो जो थी वो चीज़, वो इंसान या वो शैतान, वो उसके पीछे आ रहा था। उसके रोंगटे खड़े हो रहे थे बार बार। उसने वहाँ से अपनी बाइक को भगाया एंड उसने पास में देखा कि यहाँ पे एक ढाबा है, वो वहाँ पे जाके रुक गया।
बाइक से उतरा एंड गाइस वो बहुत ज़ोर ज़ोर का हाफने लगा। जो ढाबे में कुछ लोग बैठे थे वो आए उसके पास एंड उसने बोला ऐसा क्या हो गया है आपके साथ? फिर उसने अपनी ये पूरी कहानी बताई कि मुझे ऐसी एक आत्मा दिखी, एक ऐसी प्रेत आत्मा दिखी जिसको लोग पानी दे रहे थे एंड वो मेरे करीब भी आई थी। एंड गाइस उसी वक्त ढाबे में एक इंसान बैठा हुआ था जिसने जो पराग था उसको ऐसे करके बुलाया कि आप मेरा नज़दीक आओ। फिर उस इंसान ने कहा कि बेटा ये जो चीज़ आपने देखी है ये एक प्रेत आत्मा ही है जो कि उस रास्ते की एक एक्सीडेंट में मारा गया था, वहीं पे एक हादसा हुआ था उसके साथ, वो वहीं पे मारा गया था। इसकी भी एक बहुत पुरानी कहानी है, एक इतिहास है। फिर उसने वो सुनाना शुरू किया कि साल 1999 में इस gata loops में बहुत ही ज़्यादा तेज़ स्नो स्टॉर्म आया था, ठीक है, बर्फ़ का तूफान आया था। एंड उसके बीच में एक ट्रक ड्राइवर जो कि बहुत टाइम से निकला हुआ था, उसको एक जगह पे डिलीवरी पहुंचानी थी अपने सामान की, रॉ मटेरियल्स की, वो जा रहा था वहाँ से। उसने सोचा कि कितना भी बर्फ़ का तूफान हो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे अपना ये सामान को डिलीवर करना है। एंड उसी वक्त उसको पता नहीं था कि gata loops में बहुत ही ज़्यादा स्टक हो जाने वाला है वो। तो उसकी जो ट्रक थी वो gata loops में आके अटक गई। अटकने के बाद उसने देखा कि ना अभी ट्रक आगे जा रही है ना पीछे आ रही है, क्योंकि बर्फ़ ने एकदम जाम करके रखा है। फिर उसने बोला पास में ही शायद से एक गांव है, वहाँ पे जाके मैं मदद मांग लेता हूँ। एंड गाइस वो ट्रक ड्राइवर ट्रक में अकेला नहीं था, उसके साथ एक हेल्पर भी था उसके साथ। एंड गाइस उसने अपने हेल्पर को बोला कि आप यहीं पे रुको, मैं जाके मदद मांग के आता हूँ, आप यहीं पे रुकना, आप बस ट्रक का देखभाल करो थोड़ा सा। फिर उस हेल्पर ने बोला ठीक है साहब, मैं यहीं पे रुक जाता हूँ। फिर देखते देखते कुछ दिन बीत गए थे अभी, लेकिन वो ट्रक ड्राइवर वापस से लौटा नहीं। एंड वो जो हेल्पर था ना वो भी उसी ट्रक के अंदर ही था, ये सब कुछ उसको पता था उस ड्राइवर को। एंड वो गया हुआ था किसी गांव में मदद मांगने के लिए, लेकिन वो जब जा रहा था तो फिर उस वक्त उसने देखा कि वो जो गांव का रास्ता है वो एकदम फुल बर्फ़ में छिपा हुआ है, वो आगे ही नहीं जा सकता। लेकिन कैसे कैसे करके कोशिश कोशिश कर करके वो उस गांव में गया एंड जाके उसने हेल्प मांग के वापस आया, लेकिन उसको जाके काफ़ी दिन हो चुके थे अभी। अब वो वापस लौटा अपने ट्रक के पास, उसने देखा दूर से कि हाँ मेरा ट्रक तो वहीं पे है। जब उसने ट्रक को खोला तब उसने देखा कि उसका जो हेल्पर था ना उसकी मौत हो चुकी है। क्योंकि गाइस एक बात समझिए, वो उसी ट्रक के अंदर था, इतनी ज़्यादा ठंड में, ना उसके पास पीने के लिए पानी था, ना उसके लिए खाने के लिए खाना था, तो उसकी मौत होना तो एकदम निश्चिंत थी। एंड गाइस यही जो चीज़ है, यही इस पूरी कहानी को एक हॉरर स्टोरी में तब्दील कर देती है। उस हेल्पर की आत्मा वहाँ पे आज भी भटकती है gata loops में। बताया जाता है कि ये वहाँ की सबसे ज़्यादा खतरनाक आत्मा है। ये हर जगह पे जो भी उसको इंसान वहाँ पे दिखता है, ये आत्मा उसके करीब जाती है, जाके पीने के लिए पानी मांगती है। एंड अगर जिसने भी उस आत्मा की मदद नहीं करी तो फिर बहुत जल्द कुछ ही घंटों में उसके साथ कुछ ना कुछ गलत हो सकता है, उसकी मौत भी हो सकती है। ऐसा बहुत सारे इंटरनेट Articles में लिखा गया, आपको वो पता चलेगा। एंड गाइज ये जो कहानी है ना, धीरे धीरे करके ये उस गांव में भी फेमस होने लग गई जो कि वहाँ पे नज़दीक का गांव था। तो उन्होंने ये सब कुछ समझ के उस आत्मा के लिए एक मंदिर भी बनाया। एंड जो भी वहाँ से आता जाता है, वहाँ पे जो भी सफ़र करता है, वो उस मंदिर के पास जाके कुछ पानी की बॉटलें जाके रखता है, कुछ खाने के लिए बिस्किट या फिर कुछ भी सामान रखता है जिससे वो खा सके। ये सब कुछ सुनकर पराग के पैरों तले ज़मीन खिसक चुकी थी, क्योंकि उसने कभी ऐसा सोचा नहीं था कि वो लिटरली एक प्रेत आत्मा से मिलेगा। लेकिन उसे ना अभी एक और एक चीज़ याद आई कि इन सब लोगों ने उसको पानी की बॉटल दी थी, इसके लिए वो लोग आज तक बचे हैं। मैंने तो उससे कोई भी पानी की बोतल दी ही नहीं, मतलब मेरे साथ भी कोई ना कोई हादसा कभी भी हो सकता है। तो उसने क्या किया, उस ढाबे से वो जल्दी से निकला, अपने बाइक में बैठा एंड उसी मंदिर में गया, उस हेल्पर की मंदिर में। वहाँ पे जाके उसने बहुत सारी माफ़ी मांगी कि मुझे ऐसा कुछ भी नहीं पता था आपके बारे में, एंड मैं बहुत अफसोस बताता हूँ यहाँ पे आके कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया हूँ, एंड मैं अभी अपनी पानी की बॉटल भी यहाँ पे रख के जा रहा हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। एंड वो वहाँ से निकल गया। गाइस, अब इस वीडियो के अंत में मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहूँगा कि हर आत्माएं बुरी नहीं होती, लेकिन ऐसी बहुत सारी आत्माएं होती है जो कि आपसे कुछ चाहती है, आपसे कुछ मांगती है। अपने मुंह से नहीं मांगेगी, अपनी ज़ुबान से नहीं मांगेगी, वो आपको समझना होगा उस जगह के इतिहास को जानकर। सो, इसके लिए गाइस मैं हर एक वीडियो में कहता हूँ ना कि जिस भी जगह पे जाते हो उसका इतिहास अच्छे से जान लीजिए, वरना अगर आपने उसकी मुंह मांगी चीज़ें अगर उसे नहीं करी, जो उसके इतिहास में चीज़ें उसको नहीं मिली और आपने वो नहीं दिया, तो हो सकता है कि वो जो आत्मा है आपके इर्द गिर्द कभी भी आके मौजूद हो सकती है ना, आपको कभी भी रात को सोने ना दे। तो इसके लिए इस चीज़ से चौकन्ने रहिए। शुक्रिया।